हेलो दोस्तों, चलो शुरू करते हैं नौवीं कक्षा की गणित प्रश्नावली 1.6 का दूसरा प्रश्न। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक में क्या है, नौ की घात दो ब, तीन बटे दो। तो चलो स्टार्ट करते हैं। लिख लेते हैं नौ की घात तीन बटा दो को हम वर्गमूल में अगर लिखेंगे तो हमारा ये आ जाएगा, नौ को लिखेंगे है ना, तो तीन गुना में तीन की घात तीन बटा दो। अब हम तीन को, इन दोनों तीन को हम इस तरह लिख सकते हैं, दो की घात तीन की घात दो कोष्टक में रहेगा और तीन की घात तीन बटा दो, तीन बटा दो लिख लिए अपन। तो हम कोष्टक से बाहर निकालेंगे तीन को, तो तीन की घात दो का मल्टीप्लाई किससे करेंगे, तीन बटा दो से। तो ये हमारा हो जाएगा दो एक कम दो और एक तिक्के तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो तीन ही आएगा। तो हम इस तरह लिखेंगे तीन की घात तीन बराबर तीन गुना में तीन गुना में तीन बराबर तीन तिकाई नौ और नौ त्रिक सत्ताईस। ये हमारा आंसर हो गया। आंसर बोले तो उत्तर हो गया। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। दूसरा प्रश्न में क्या है, बत्तीस की घात दो बटे पाँच, इसको देख लेते हैं। लिखते हैं दूसरा नंबर क्या है, बत नहीं सॉरी, हाँ, बत्तीस की घात दो बटा पाँच है ना, बत्तीस की घात दो बटा पाँच। हम बत्तीस को वर्गमूल में पहले लघुत्तम कर लेते हैं बत्तीस को। तो बत्तीस का लघुत्तम मैं पहले से कर ली हूँ, देख लीजिए। तो हमारा दो की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है। तो हम कोष्टक में इसको इस तरह लिख लेंगे, दो गुना में दो गुना में दो गुना में दो गुना में दो की घात कितना, दो बटा पाँच, दो बटा पाँच। अब हम इन दो को इस तरह लिख सकते हैं, दो कितने संख्या में है, एक दो तीन चार पाँच। तो हम कोष्टक दो की घात पाँच, कोष्टक के बाद एक घात कोष्टक के अंदर और एक घात कोष्टक के बाहर, तो दो की घात पाँच। हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, दो की घात पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, गुना में दो की घात पाँच को, है ना, सॉरी दो बटा पाँच को। अब यहाँ आ जाएगा क्या, कैसे करेंगे, पाँच कम पाँच ये हो गया और एक एक दो के दो से गुणा हो गया, एक और दो से गुणा हो गया, तो यहाँ आ जाएगा दो की घात दो बराबर दो गुना में दो बराबर दो दो दूना चार। ये हमारा उत्तर आ गया। ऐसे लगा सकते हैं आप भी। और देख लेते हैं हम तीसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न का तीसरा नंबर। तो चलिए देखते हैं, हम इसको भी उसी तरह करेंगे। देख लीजिए, पहले तो सोलह का लघुत्तम करेंगे, आठ दूना सोलह और चार दूना आठ और दो दूना चार और दो एक कम दो, ये हो गया। तो इसकी संख्या कितनी है, एक दो तीन चार। तो हम यहाँ पे गुणा में नहीं लिखेंगे, अब वर्गमूल में हम कोष्टक लगा के लिख देते हैं, दो गुण की घात कितना है, एक दो तीन चार, तो चार है, कोष्टक बंद, कोष्टक की घात कितनी है, तीन बटा चार बराबर हम चार और चार की घात दो बटा चार की सॉरी हम दो की घात चार से मल्टीप्लाई करेंगे किससे, तीन बटा चार से। तो दो की घात दो मल्टीप्लाई तीन बटा चार, तीन बटा चार, अरे सॉरी सॉरी यहाँ पे चार रहेगा, दो की घात कितना रहेगा, चार। तो चार एक कम चार और एक के गुना किससे होगी, तीन से, तो कितना हो जाएगा, एक तिक्के तीन, तो यहाँ आ जाएगा दो की घात तीन बराबर दो गुना में दो गुना में दो बराबर दो दूना चार, चार दूना आठ, ये आ गया हमारा उत्तर। इसी तरह अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला नंबर ये कितनी है, एक सौ पच्चीस की घात माइनस एक बटा तीन। तो चलिए देखते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। एक सौ पच्चीस को हम लघुत्तम निकाल लेते हैं। तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पचम पच्चीस और पाँच एकम पाँच, ये कट गया। ये हमारी कितनी संख्या है, पाँच एक दो तीन, तीन है। तो हम इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, बराबर कोष्टक पाँच, पाँच की घात तीन कोष्टक की घात माइनस एक बटा तीन। ठीक है, तो हम कोष्टक हटाएंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा स्क्वायर से, पाँच की घात तीन मल्टीप्लाई माइनस एक बटे तीन, तीन तीन कट गया, बचा ये कोष्टक माइनस एक।
इसको हम इस तरह लिखेंगे, पाँच की घात माइनस एक, पाँच की घात माइनस एक बटे एक। हम घात में माइनस नहीं कर रख सकते, इसलिए हम इसको इस तरह लिखेंगे, पाँच बटा एक। ये हमारा उत्तर आ गया। तो प्रश्न दूसरा खत्म हुआ। धन्यवाद।